Hello everyone, welcome back to the channel. तो हम इतना मेंस के पेपर देखते हैं, तो आज सोचा कि जो सबसे पहला मेंस का पेपर होता है वो एक बार देखते हैं, जो लास्ट मेंस का पेपर हुआ था उसको कंपेयर करते हैं। इसलिए हम 2023 का मेंस का पेपर और 2013 वाला पेपर जो कंपेयर कर रहे हैं। 2013 में पहली बार रीब्रांड कर दिया था ए आई ट्रिपल ई को जेई मेंस से, और उस वक्त सी बी एस ई और वो सब करवाते थे, अब एन टी ए कराने लगे। तो डिफरेंस देखते हैं। ये 2013 वाला पेपर है जो आप देख रहे हो ना, सबसे पहला मेंस का जो पेपर अपने पास यहाँ पर हुआ था वही वाला पेपर की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो अगर अपन यहाँ पे देखें इसके केस के अंदर तो क्वेश्चंस आपका लेवल लेवल देख सकते हो कैसा आ रहा है ना। जैसे पहला वाला सर्कल्स का है तो सेंटर दे रखा है, एक्सिस को कहाँ टच कर रहा है दे रखा है, simple straight forward NCERT level. 32 देख सकते हो आप, हाँ। तो ट्रपेजियम दे रखा है, ये थोड़ा सा अच्छा सवाल है, है ना। <clears throat> इस टाइप के सवाल अभी नहीं आए हैं रिसेंट के अंदर। साइन रूल लग रहा था इसके अंदर, और साइन रूल लगाने के बाद फिर किसी तरह से उन्होंने लेंथ निकाली, तो ये डेफिनेटली अपन एक अच्छा सवाल रेट कर सकते हैं इसको, जो लॉजिकल भी था। 33 आप देख सकते हैं, सर्कल पैराबोला दे रखा है, तो कॉमन टेंजेंट और <clears throat> इक्वेशन पूछी थी। आजकल तो इतना लेंदी कर दिया, कॉमन टेंजेंट की लेंथ, कॉमन टेंजेंट से एरिया, कॉमन टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, बट हाँ कॉमन टेंजेंट अभी अभी में भी पूछा जाता है। फिर सिर्फ रे ऑफ लाइट का रिफ्लेक्शन पूछ लिया, ये लाइट की रे आ रही है, एक्स एक्सिस पे टकरा रही है, रिफ्लेक्टेड रे की इक्वेशन। तो स्ट्रेट लाइन का बड़ा ही मतलब सिंपल और आसान सवाल है ना। फिर इसका सवाल पूछा स्टैट्स का, लेकिन उसमें भी डेटा नहीं दिया, कुछ सॉल्व नहीं करवा रहे हैं। 10 मार्क्स ग्रेस मार्क्स दे दिए सभी को, तो क्या सेम रहेगा? तो हमें पता है वेरिएंस के अंदर कोई भी ऐड सब्ट्रैक्ट करते हैं सब में सेम चीज़, तो चेंज नहीं होता। तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन। फिर ये <clears throat> X Y Z are in A P, tan inverse tan X, tan inverse Y, tan inverse Z are also in A P. तो दोनों के अंदर ए पी का रिजल्ट लगा लिया था और वहां से सब बराबर आ गए थे। तो इनवर्स का फॉर्मूला लग रहा है, I T F तब भी आता था 2013 में, है ना। अभी वाले मेंस में तो थोड़ा लेट वो जगह है और अब I T F देते हैं। तो ऐसी फीलिंग आती है कि पेपर मतलब लेंदी नहीं होता था, बट सब कुछ कवर होता था पहले, है ना। जैसे ये इंटीग्रेशन वाला है तो बड़ा ही सिंपल और लॉजिकल सवाल है, है ना, मतलब परेशान नहीं कर रहा है। एक्स क्यूब को टी लेके बाई पार्ट लगा दोगे, ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा, इसका यूज करके अपन इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो इनडेफिनिट इंटीग्रेशन भी दे दिया, तो सबको टच कर रहे हैं ना। जैसे <clears throat> पैराबोला सर्कल पीछे गया था, अभी एलिप्स आ गया, तो सर्कल पूछ रहे हैं जो एलिप्स के फोकस से जा रहा है और इसका सेंटर है, तो फिर से सेंटर रेडियस फॉर्म लग जाएगी। ये आइए, जैसे अपन ने लास्ट स्ट्रेट लाइंस के वीडियो में जो डिस्कस किया था इन सेंटर वाला सवाल, तो स्ट्रेट लाइंस के अंदर इन सेंटर का ये सवाल पूछ लिया अपन से, मिड पॉइंट दे दिए ताकि थोड़ा ज़्यादा डायरेक्ट नहीं हो। मिड पॉइंट से पहले वर्टेक्स निकाल लो और वर्टेक्स निकालने के बाद आप फिर यहाँ पर इन सेंटर निकालने की कोशिश कर सकते हो, ठीक है। ये जैसे डेफिनेट इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है, लेकिन <clears throat> टेंजेंट्स के फॉर्म में दे दिया।
कि ये आपका कर्व है और जो टेंजेंट्स इसके पैरेलल होने चाहिए। तो आपको dy by D x पता चल गया टू के बराबर है, dy by D x भी आपने यहाँ लेबनिट्स से निकाला। तो कॉन्सेप्ट देखो, कॉन्सेप्ट बड़े प्यारे प्यारे लग रहे हैं, पर लॉजिकल है, आता है तो फटाफट हो जाएगा, नहीं आता है नहीं होगा, बट परेशान नहीं कर रहे लेंदी। जैसे ये है एनसीईआरटी की जीपी का वेरिएशन है, तो ये seven by ten, seventy seven by hundred ऐसा फीलिंग दे रहा है। तो आप इसके केस के अंदर पहले सेवन कॉमन लेते हैं, फिर <clears throat> इसके केस के अंदर कुछ ऐसा बन जाता है, जीपी बन जाती है ऐसी, और जीपी का सम निकाल सकते हैं, तो जीपी भी कवर हो गया। ये रीजनिंग है, रीजनिंग खैर इस साल तो मेंस में नहीं आएगा, तो अभी अपन इस पर बिल्कुल बात नहीं करेंगे, ठीक है। फिर जैसे अगर आगे बढ़ें तो ये अपना एरिया अंडर द कर्व आ गया, y बराबर रूट एक्स, सिंपल सा कर्व है, है ना, नर्सरी से पढ़ रहे हैं, लाइन आती है, एक्स एक्सिस आती है, फर्स्ट क्वाड्रेंट पता है, ग्राफ बनाओ, इंटीग्रेट कर लो। हाँ, y के अलोंग इंटीग्रेट करोगे तो एक बार में आ जाएगा, x के अलोंग इंटीग्रेट करोगे तो आपको टुकड़े करने पड़ सकते हैं क्योंकि स्ट्रेट लाइन इधर से शुरू हो रही है, तो <clears throat> पैराबोला अलग से, फिर पैराबोला माइनस लाइन अलग से, y के अंदर करेंगे तो एक बार में आ जाएगा। तो सिंपल क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन सिंपल। ये जैसे ट्रिग्नो वाला है, है ना, ये टेंथ के एनसीईआरटी में भी है, ये एसएल लोनी में भी है, ये क्लास का क्वेश्चन भी है, साइन कॉस में बदल के भी कर सकते हैं और पूरे को टेन या कॉट में बदल के भी कर सकते हैं। तो सिंपल सिंपल है। जैसे ये है, बड़ा ही सिंपल ब्यूटीफुल और लॉजिकल क्वेश्चन है ना, कि इसके रूट्स बोल रहा है कि जीरो से वन में दो रूट्स आएंगे, पर डिफरेंशिएशन से पता लगता है कि ग्राफ तो हमेशा इंक्रीज कर रहा है, तो रूट तो टोटली एक है, दो रूट तो कभी आ ही नहीं सकते, तो डज नॉट एग्जिस्ट हो, है ना। <clears throat> ये थोड़ा सा ज़्यादा ही आसान हो गया, लिमिट्स का सवाल है ना, इलेवेंथ की लिमिट्स जैसी हो गई है, तो स्टैंडर्ड लिमिट बना सकते हैं यहाँ पे टू साइन स्क्वायर एक्स, इधर भी स्टैंडर्ड लिमिट बना सकते हैं और लिमिट लगा सकते हैं। फिर यहाँ पी एंड सी आ गया, नंबर ऑफ ट्राइंगल्स वाला, डायरेक्टली फॉर्मूला भी एन सी थ्री लगा सकते हैं और आंसर निकाल सकते हैं। ये डिफरेंशियल इक्वेशन की वर्ड प्रॉब्लम आ गई, तो इसके अंदर भी सिंपल वेरिएबल सेपरेशन कर सकते हैं और लिमिट लगा सकते हैं कि भाई जीरो पे दो हज़ार लग रहे थे, ट्वेंटी फाइव एडिशनल वर्कर्स पे अब कितना होगा। तो बड़े ही मतलब लॉजिकल और सिंपल सवाल थे, है ना, इसीलिए jee mains बोला जाता था। और उस वक्त के एडवांस बहुत अच्छे आते थे, फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन के आप एडवांस उठा के देखोगे तो मेंस आपको बड़े ही <clears throat> आसान लगेंगे आज के टाइम के कंपैरिजन में। हाँ, कुछ चार पांच सवाल अच्छे भी होते थे बट ओवरऑल आसान। जैसे मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट दे दिया तो वहाँ से <clears throat> adjoint of three cross three A है, तो ये एडजॉइंट ऑफ ए है, तो आप एडजॉइंट ऑफ ए का डिटर्मिनेंट निकाल सकते हो, वहाँ से अल्फा आ जाएगा। तो बड़े ही सिंपल थे, बट हाँ एडवांस में कमी पूरी कर देते थे। ये नो सॉल्यूशन वाली कंडीशन, और थ्री डी भी नहीं टू डी है। टू डी में नो सॉल्यूशन का मतलब है लाइंस पैरेलल होनी चाहिए, पर C one by C two same नहीं होना चाहिए उनकी, है ना। फिर ये जैसे डिफरेंशिएशन, तो एक अच्छी बात जरूर मुझे इसमें लगती थी कि इसके अंदर सारे टॉपिक्स कवर होते थे। जैसे मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन तक भी कवर कर लिया कि sec of tan inverse x को डिफरेंशिएट करो एक्स बराबर वन पे, तो या तो डायरेक्ट <clears throat> इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से डिफरेंशिएट करोगे जैसे इन्होंने किया है ट्रिग्नोमेट्री से, और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में चेन रूल लगाकर, है ना, या फिर आप कोई सब्सटीट्यूशन करोगे, तो इधर वे मतलब आ, कवर सब कुछ होता था। जैसे थ्री डी भी आ गया, अभी में ऐसा होता है कि किसी से ज़्यादा सवाल आ जाते हैं, किसी से कम आ जाते हैं, है ना, लेंदी कितना भी आ जाता है, है ना, तो वो सब चीज़ें थोड़ी सी अब चेंज हो गई है। कोप्लेनर लाइंस बोल रखा है इन्होंने यहाँ पे, तो कोप्लेनर या तो पैरेलल वाली होंगी या इंटरसेक्टिंग होगी, पैरेलल तो है नहीं है, है ना। <clears throat> तो पैरेलल भी आप देख सकते हो, पैरेलल के लिए डायरेक्शन रेशियोज बराबर होते हैं, तो उसके लिए सब बराबर आना चाहिए, जो इस केस में आ नहीं रहा है। तो पैरेलल नहीं है तो फिर इंटरसेक्टिंग है। इंटरसेक्टिंग के अंदर स्क्यू वाला जब फॉर्मूला लगाते हैं शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का, थोड़े दिन पहले देखा था चैनल पे, उसमें आंसर जीरो आ जाता है। फिर देखो सेट भी कवर कर ली, कोई चैप्टर नहीं छोड़ते हैं ये लोग, है ना। ए और बी में दो एलिमेंट है, एक में चार एलिमेंट है, तो ए क्रॉस बी के अंदर तीन और तीन से ज़्यादा एलिमेंट के कितने सबसेट होंगे, तो A cross B Cartesian product होता है, तो टू फोर ज़ा एट एलिमेंट आ जाएंगे अपने पास। टोटल सबसेट टू की पावर एट है, पर तीन या तीन से ज़्यादा चाहिए, तो इसका मतलब जो दो सबसेट वाले केस हैं, एक सबसेट वाला केस है, जीरो सबसेट वाला केस है, वो हटा सकते हैं। तो प्यारे सवाल है, लॉजिकल है, सिंपल है, पर एक्चुअल मेंस के लिए ऐसे ही सवाल पूछे जाते थे। वेक्टर दे दिए दो, मीडियन निकालना है, तो A B plus A C by two करके पहले इन्होंने मीडियन निकाल लिया और फिर उसकी लेंथ निकाल ली, है ना। फिर जैसे प्रोबेबिलिटी का है कि चार या चार से ज़्यादा सवाल सही करने हैं, तो बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी थ्योरम का बिल्कुल सिंपल सा सवाल हो गया। कॉम्प्लेक्स नंबर का आर्ग्यूमेंट पूछ लिया, है ना, जेड का दे दिया थीटा, इसका बताओ, और यूनिट मॉड दे दिया। तो ये एनसीईआरटी की मिसलेनियस में आपको मिल जाएगा। मॉड जेड स्क्वायर वन है तो जेड जेड बार वन होता है, यानी आप जेड बार को वन बाय जेड लिख सकते हो, तो सॉल्व करने पे जेड ही आ गया। तो मतलब कितनी कितनी प्यारी लॉजिकल चीज़ है। जैसे 58 है, तो 58 के अंदर कॉमन रूट बोला है, लेकिन यहाँ दिख रहा है अपन को कि डी नेगेटिव है, तो दोनों रूट पेयर में होंगे तो एक नहीं दोनों रूट ही कॉमन आ रहे हैं। तो कैलकुलेशन नहीं करवा रहे, लॉजिक लगवा रहे हैं। डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल प्लेन्स ये तो खैर सिंपल है, C one minus C two, ये जैसे सिक्सटी वाला है। अब तो आप सब लोगों ने शीट में इसको इतना देख लिया, उस वक्त पहली बार आया था, बहुत अच्छा सवाल था। तो पहले फैक्टराइजेशन करवाया था इन्होंने, उसके बाद दोनों जगह फैक्टराइजेशन करके जब कट करते थे तो सिंपल बाइनोमियल आ जाता था। तो अभी के मेंस के अंदर ये लॉजिकल सवाल वाला कंपोनेंट थोड़ा सा मिसिंग रहता है। तो लास्ट मेंस दिखाता हूँ आपको जो अप्रैल के अंदर आया था, और देखते हैं अपन क्या डिफरेंस आया। तो ये तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस वाला है ना, इसके तो पीछे ही पड़ गए हैं। वीडियो भी बनाया अपन ने इस पर, कोई पंद्रह बीस सवाल डाल चुके हैं इसे एक, एक ही टाइप के क्वेश्चन पे। तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का सवाल पूछा है, डिस्टेंस देके लैम्डा पूछा है, तो मॉड लेना इंपॉर्टेंट था, ये बताया था, दो लैम्डा आएंगे। तो ये अगेन स्ट्रेट फॉरवर्ड था, इसमें परेशानी नहीं थी। फिर तीन वेक्टर कोप्लेनर दे रखे हैं, है ना, फिर से मतलब आप देख रहे हो सेम ही चैप्टर से कितने सारे सवाल पूछ रहे हैं ये लोग। कोप्लेनर है तो डिटर्मिनेंट जीरो किया, लैम्डा म्यू में रिलेशन ये एक यहाँ से आया, एक इन्होंने दे रखा था, तो वहां से हमारे पास लैम्डा और म्यू की वैल्यू आई है।
और फिर 80 times lambda square plus mu square, एक ही वैल्यू आई है तो समेशन का कोई सेंस ही नहीं था, तो क्वेश्चन फ्रेमिंग भी अच्छे से नहीं है। फिर ये वापस देखो थ्री डी से ही आ गया सवाल, दो वेक्टर के दिए फिर थ्री डी का, foot of perpendicular from P on the plane passing through this. तो अब ये लेंदी ले जा रहे हैं, तो तीन पॉइंट दे रखे हैं, पहले तीन पॉइंट का डिटर्मिनेंट फॉर्म से आप इक्वेशन निकालो प्लेन की। इस बार तो खैर प्लेन है नहीं सिलेबस में, तो पहले प्लेन आएगा आपके पास। फिर फुट ऑफ परपेंडिकुलर गिराना है तो कुछ जनों कुछ जने फॉर्मूला से सॉल्व करते हैं, कुछ नॉर्मल के पैरेलल चल के इंटरसेक्शन पॉइंट निकालते हैं। तो मल्टीपल स्टेप्स हैं, सवाल सिंपल है, सवाल में कोई इशू नहीं। अब ये जैसे ये वाला सवाल है, यही प्रॉब्लम है मेरी अभी वाले मेन से। अब ये real part of Z three है तो थ्री प्लस आयोटा वाई, चलो अच्छी बात है। अब z जब अपन यहाँ पे रखेंगे तो अपन को इसका रियल पार्ट चाहिए, तो अब रियल पार्ट रखने के लिए कोई शॉर्टकट है नहीं, पूरा आप y में सॉल्व करोगे, y में रैशनलाइज करोगे, फिर सब सॉल्व करने के बाद y में आएगा, और उसके बाद भी रियल पार्ट का सेट बना दिया, मतलब ये सारे के सारे इन सब का सेट अलग अलग y के लिए अलग अलग नंबर आएंगे और उसकी रेंज पूछ रहा है। तो अब क्वाड्रेटिक बाय क्वाड्रेटिक की बैठ के अलग से आपको रेंज निकालनी पड़ेगी, है ना। तो नंबर ऑफ स्टेप्स बढ़ रहे हैं, लेंथ बढ़ रहे हैं, है ना। और फिजिक्स केमिस्ट्री में अब उल्टा हो रहा है। तो मैं आपको मैथ्स का कमेंट करके बता रहा हूँ, मैं चाहता हूँ 2013 का और अप्रैल का लास्ट शिफ्ट का पेपर सॉल्व करें, आपके मेंस में भी काम आएगा। और मुझे आप कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि फिजिक्स केमिस्ट्री में क्या चेंज आ रहे हैं और आपके स्कोर क्या है 2013 के पेपर में और 2023 के पेपर में, 11 साल में क्या बदला है। ये जैसे <clears throat> डिफरेंशियल इक्वेशन है, ओके, ये इतनी लेंदी नहीं बोलूँगा मैं, एक्स प्लस फोर को कैपिटल एक्स ले लिया, वाई प्लस टू को कैपिटल वाई ले लिया, मतलब बट बट रिडंडेंट है, मतलब क्या क्या फ़ायदा हुआ वाई प्लस टू और एक्स प्लस फोर को कैपिटल एक्स वाई लेने से, ठीक है, बट कोई नहीं, दिस इज डूएबल और उस टाइम फ्रेम में आप कर भी सकते हो। सिंपल लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बन रही है। और इसका क्योंकि वो अपने सवाल पे आया तो मैं एक बार याद दिला दूं, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के मेजॉरिटी ऑफ सवाल पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ एल डी अगर नहीं पढ़ी आपने अभी तक तो एक बार उसको अच्छे से रिवाइज कर लें। हाँ, ये ज़रूर एक अच्छा क्वेश्चन मैं बोलूँगा जो लॉजिकल है, देखने पे नहीं लगता यार इसमें कि किंग प्रॉपर्टी लगेगी, बट एक्चुअली जब आप किंग लगाकर f of a plus b minus x वाली जो प्रॉपर्टी उसी को किंग बोलते हैं, तो अगर आप f of a plus b minus x वाली प्रॉपर्टी लगाकर ऐड करेंगे तो ये सिंपल वन अपॉन क्वाड्रेटिक बन जाता है। तो ये एक हिडन प्रॉपर्टी वाला क्वेश्चन था, है ना। ये डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड, ये वैसा ही हो गया जैसे 2013 में था, दो सर्कल दे दिए, नंबर ऑफ कॉमन टेंजेंट, तो सी वन निकालो, सी टू निकालो, आर वन निकालो, are to निकालो, कंपेयर कर लो, आंसर आ जाएगा, है ना। ये वेक्टर का क्वेश्चन है। <clears throat> कुछ दो तीन अभी अभी मैं यार वेक्टर वाले भी देखें तो vector relative vector, position vector, इनको थोड़ा सा एक बार देख के जाना पेपर में। तो A B C D quadrilateral दे दिया, चार वर्टेक्स हैं तो चार पोजीशन वेक्टर मान लिए। फिर ई और एफ ए सी के और बी डी के मिड पॉइंट, तो अगर ई और एफ ए सी और बी डी के मिड पॉइंट है तो आप फिर ई और एफ को मिड पॉइंट फार्मूला से निकाल सकते हो, A plus C by two, B plus D by two. फिर इन्होंने बोला कि ये निकालो, तो आपने A B B C, A B D C सब जो जो वेक्टर थे रख लिए और आपके पास ऐसा आ गया।
और b plus d by two F था, a plus c by two जो था वो ई था, तो वो उसके अंदर कंपेयर हो रहा है। तो ये भी अच्छा सवाल, लॉजिकल सवाल है, ये इनकी बात माननी पड़ेगी, है ना। ये मल्टीनोमियल देते हैं, अभी लास्ट लेक्चर में ये डिस्कस किया था अपन ने, तो मल्टीनोमियल का एक सवाल है। पहले मल्टीनोमियल देखने को नहीं मिलता था, अभी मैं मल्टीनोमियल मिल रहा है। Number of points, continuity, differentiability, इस पर मैं ट्राई करूंगा मेन से पहले एक वीडियो बना सकूँ। Number of points of discontinuity, number of points of differentiability, कहाँ नॉन डिफरेंशिएबल है, और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे चेक करना, या वो खुद दे देते हैं इस पॉइंट पे कंटिन्यूस है, डिफरेंशिएबल है, तो मिसिंग वैल्यू वेरिएबल निकालो। इस पे 90% ऑफ क्वेश्चन कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी के उसी पे आते हैं और हर साल एक आता है। तो ये थोड़ा सा हमें अच्छे से करने की ज़रूरत है। इस पे मैं ट्राई करूंगा कि 27 से आपका मेंस है तो 26 तक जो वीडियोस बनाऊंगा 26 तक उसमें ये आ जाए, है ना। तो ये ज़रूर ज़रूर ध्यान रखना है ना। तो फिर ये जैसे प्रोबेबिलिटी का आ गया, ये इतना डिफिकल्ट नहीं है, है ना। तो टोटल प्रोबेबिलिटी थ्योरम का क्वेश्चन है ये, और उसके अकॉर्डिंग इसे यहाँ पर इन्होंने ऐड किया है और फिर उसको बेस थ्योरम के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो, तो टोटल बेस थ्योरम के अभी अभी में कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर इस साल, अगर इस साल बाइनोमियल प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन नहीं आता है, कुछ साइट क्लेम कर रहे हैं, तो क्योंकि हर साल बाइनोमियल के पिछले एक साल से बहुत सवाल आ रहे हैं, in case binomial probability distribution नहीं आता तो फिर बेस का क्वेश्चन आ सकते हैं, है ना। ये डोमेन वाला है, ये सिंपल है। तो कुछ कुछ हालांकि 23 में मैंने ये देखा 22 के कंपैरिजन में थोड़ा लेवल, मतलब लेवल नहीं बोलूँगा, लेंदीनेस थोड़ी सी मॉडरेट कर दी थी। 22 में तो हालत ख़राब कर दी थी। फिर डिटर्मिनेंट ऑफ स्क्वायर मैट्रिक्स की यहाँ पे बात कर रहे हैं। फिर ये देखो, ये एक इक्वेशन दे दी, इधर भी एम और एन में एक इक्वेशन दे दी। तो क्या सेंस हुआ इस लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल नहीं आती क्या बच्चे को टेंथ में? बट वो टाइम खाना चाहते हैं आपका, तो ये एन आ जाएगा, एम आ जाएगा। उसके बाद अपन ने जो अभी देखा था लास्ट वीडियो कि कैसे अपन इतने सारे मैट्रिक्स के अंदर मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालते हैं, नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो उसका यूज़ कर लिया। और क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं है, आ जाएगा, बट हाँ मतलब ढूंढ तरीके ढूंढते हैं लेंदी बनाने के, कैसे हम परेशान कर सकते हैं बच्चों को। तो मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन दे दिया, फिर एक ऑब्जर्वेशन हटा के एक नई ऑब्जर्वेशन डाल दी। तो ये तो वन ऑफ द मतलब स्टेटिस्टिक्स में तो देखो जान खाएंगे, है ना। स्टैटिस्टिक्स अगर आपको नहीं मतलब प्रैक्टिस नहीं कर रखी तो टाइम लग सकता है, तो थोड़े सवाल कर लें तो बेटर होगा। ये ऑर्थो सेंटर का स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, तो इसमें ऑल्टीट्यूड निकालनी पड़ेंगे, सिंपल है, इसमें कुछ दिक्कत नहीं है। ये मॉड वाले हैं, तो पहले भी बात करी थी मॉड और इंटीजर पार्ट की इक्वेशंस, लॉग की इक्वेशंस, है ना, ये इक्वेशन के फॉर्म में आ सकती है क्वाड्रेटिक के अंदर। तो अलग अलग केसेस, तीनों केसेस लेकर सॉल्व करने पड़ेंगे। तो जहाँ भी केसेस हैं लेंदी बनाने की अपॉर्चुनिटी, वहाँ ये पीछे नहीं हटेंगे। फिर ये यूनिक सॉल्यूशन वाला केस बोल रहे हैं, unique solution alpha beta gamma है, तो अल्फा बीटा गामा लैम्डा बताओ। तो देखो सबसे पहले तो इसको सॉल्व करके आप यूनिक सॉल्यूशन निकालो जो भी आपका आ रहा है, उसके बाद वो इसको भी सेटिस्फाई करेगा। तो अल्फा बीटा गामा पहले तो निकालो, फिर वो फोर्थ वाले में पुट करो, फिर वहां से लैम्डा आएगा। तो वो यूनिक सॉल्यूशन नो सॉल्यूशन है या नहीं ये नहीं पूछ के सॉल्यूशन भी निकलवा रहे हैं।
तो ये जैसे ये इसका प्राइम एग्जांपल है लेंथीनेस का। A one A two arithmetic mean है, ए बी के बीच में ना भाई फॉर्मूला हमें आता है, डी निकालना, आर निकालना, अरिथमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन कैसे इंसर्ट करना है। पूछना है तो एक बार वापस बता दूं, कई बार नहीं याद करके जाते हैं ये, तो ए एम जी एम कैसे इंसर्ट करते हैं ये भी याद करके जाना। तो दो रीज़न है, एक तो अभी लास्ट ईयर आया ये, एक एन सी ई आर टी के अंदर भी ऐसे सवाल हैं, और दूसरा अगर वाकई में स्पेशल सीरीज नहीं आने वाली इस साल तो सिर्फ, और एच पी भी नहीं लिखते हैं सिलेबस में, तो सिर्फ ए पी जी पी से क्या सवाल देंगे आपको, सिर्फ ए पी जी पी से सारी शिफ्ट के तो बना नहीं सकते। तो साथ के अंदर A M G M H M और A M G M inequality पर भी सवाल हो सकते हैं, तो ये चीज़ थोड़ी ध्यान रख के जाना। तो अगर आपको ये याद है तो आप A one A two insert करें, G one G two G three insert insert करें, और पूरी कैलकुलेशन हमें करनी पड़ेगी, है ना। रीजनिंग अभी छोड़ देते हैं, हमारे काम का है नहीं। और इस पे भी मैं एक वीडियो भी रिसेंटली बनाऊंगा जिसमें पी एंड सी के नंबर बेस्ड सवाल बहुत आते हैं। अभी रिसेंट सिलेबस के अंदर लिखा था simple applications of P and C, तो नंबर्स और वर्ड्स वाले बहुत बहुत क्वेश्चंस आते हैं। तो इसके एक अच्छा बड़ा लेक्चर बनाना चाहता हूँ मैं, और जिसमें अपन प्रैक्टिस कर सकें, तो इसकी अपन बात करेंगे। और number of relation, number of functions, इन पे सवाल आते हैं। तो रिलेशन यहाँ डिफाइन कर दिया, और अब आपको यहाँ केसेस ले ले के ले ले के सारे रिलेशन बनाने थे, छः बन रहे थे टोटल, बट ये देखना, आइडेंटिफाई करना आ, बहुत टाइम कंज्यूमिंग था। तो इंटीजर में थोड़ा सा क्लेवरली अटेम्प्ट करें, क्या करने लायक है क्या नहीं है। जैसे बोल दिया ये मल्टीपल ऑफ सेवन होना चाहिए, तो थ्री की पावर एन जो है वो सेवन के प्लस थ्री टाइप का होगा, तो कौन कौन से हो सकते हैं वो आपको देखना था यहाँ पे, है ना। ये वाला एलिप्स का क्वेश्चन था, एल आर की लेंथ दे दी, मेजर एक्सिस दे दी, तो एलिप्स पता है आपको। फिर माइनर एक्सिस सिक्सटी डिग्री बना रहा है फोकस पे, तो ये इस तरह के पी वाई क्यू में बहुत सारे सवाल हैं। तो कई बार पी वाई क्यूज करना हमारे लिए बेनिफिशियल रहता है, पर ये डूएबल है, है ना। तो फिर area bounded by the curve, तो एक पैराबोला दे दिया, लाइन दे दी, आउटसाइड द सर्कल है, तो ये वाला एरिया जो है ये इन्होंने पूछ लिया था, तो इसके अंदर भी हमें फिर टुकड़े करके अलग से निकालना पड़ा था। तो लेंदीनेस थी थोड़ी सी, है ना, लेंदी है सवाल, वो तो डिनाई नहीं कर सकता कोई। फिर ये P A plus P B वाला, तो एक special distances in straight line बनाया था, बहुत टाइम हो गया उस वीडियो को, तो उसके अंदर कवर किया था कि अगर दो पॉइंट होते हैं ए और बी, तो P A plus P B कब मिनिमम होगा, P A plus B B कब मैक्सिमम होगा, P A minus P B कब मिनिमम होगा, मैक्सिमम होगा, वो तीन चार केसेस होते हैं। वही यहाँ पर भी इन्होंने यूज़ कर लिया, तो कुछ नया क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिला। तो एक्चुअली जो बच्चे सिंसियरली पढ़ के गए थे उनको फ़ायदा हुआ था। तो स्टिल इतना ख़राब भी नहीं है ये अप्रैल वाला पेपर, है ना, बट हाँ मतलब फेयर शेयर ऑफ ख़राब पेपर देख चुके हैं मेंस में लास्ट एक दो सालों में, तीन सालों में। फिर ये प्लेन है, प्लेन की equation containing the line this, तो फैमिली ऑफ प्लेन्स भी आ गया और इसके पैरेलल है, है ना, तो वहाँ से प्लेन आ जाएगा हमारे पास। बट मतलब आ, बहुत कॉन्सेंट्रेटेड रहते हैं आजकल, कुछ लिमिटेड चैप्टर्स हैं, कुछ चैप्टर डालते ही नहीं है कई बार, है ना। ये जैसे सीक्वेंस सीरीज का अच्छा सवाल है एडवांस टाइप का, जिसमें इसके अंदर अपन सॉल्व कर सकते हैं, तो ये <clears throat> ये भी अच्छा क्वेश्चन माना जा सकता है अपने पास, है ना।
फिर ये जैसे पी एंड सी का फिर से देखो नंबर वाला आ गया, तो इस नंबर वाले पर अपन एक वीडियो बनाएंगे अच्छा सा, है ना। और लास्ट दो क्वेश्चन अगर अपन देखें तो ये ट्रिग्नो के हैं, और ट्रिग्नो के अंदर भी आप देखो किसी ना किसी तरह वेक्टर को या थ्री डी को इन्वॉल्व कर ही लेते हैं। और कंडीशनल आइडेंटिटीज के ऊपर क्वेश्चन आ गया, जनरली कंडीशनल आइडेंटिटी पे मेंस में तो नहीं आता, तो जो पढ़ के गए थे उनको फ़ायदा हुआ। ये सिंपल डेफिनेट का है, एक्स को वन बाई टी लेना सब्सटीट्यूशन। तो मेनली मैं बस ये बोल सकता हूँ कि over the time JEE mains के अंदर जो मतलब लेंदीनेस है, स्पेशली 2019 के बाद मैं बोलूँगा वो बड़ी है। थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन के अंदर सब कुछ कवर किया जाता था उसका, और में एडवांस टफ आता था, पर थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन मेंस में सब चैप्टर कवर होते थे, ऐसा नहीं था कि कुछ नहीं आएगा। आजकल ऐसा होता है ये आएगा ये नहीं आएगा, सिलेबस में चेंजेस, पर लेंदी कर देते हैं उसको। 2020 में शुरू किया था, इक्कीस बाईस, बाईस में तो बहुत ज़्यादा था, 23 में आते आते लेंदीनेस है, बट अभी भी थोड़ा सा मतलब 22 के कंपैरिजन में कम है। तो देखते हैं इस बार का कैसा रहता है, और आप इन दोनों को अटेम्प्ट करें और मुझे बताएं आपके मैथ्स में क्या स्कोर रह रहे हैं और फिजिक्स केमिस्ट्री में क्या कोई चेंजेस हैं जैसे मैथ्स के अंदर हुए। तो वो थोड़ा सा डिफरेंट था, आई थिंक आपको एक आइडिया लगा होगा मेंस के अंदर। और अपन और कुछ वीडियोस देखेंगे, jee mains की जो सीरीज़ चल रही है चैनल पे उसको ज़रूर फॉलो करते रहें। कुछ रिपीटेड क्वेश्चंस देख रहे हैं अपन जो बार बार आ रहे हैं, और ऐसे ही और भी कुछ वीडियोस और टिप्स के साथ अपन मिलेंगे। 26 तक तो रेगुलर रहेंगे अपन, फिर 27 ऑनवर्ड्स जब पेपर आ जाएगा तो चैनल पे अपन पेपर्स एनालाइज करेंगे। हालांकि मेमोरी बेस्ड ही आते हैं, बट उनको एनालाइज ज़रूर करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ फेब्रवरी तक तो यही सब रहने वाला है, उसके आगे कुछ नई सीरीज़ भी स्टार्ट करेंगे, तो उसके सजेशंस मैं आपसे बाद में मांगूंगा। तो थैंक यू वीडियो में बने रहने के लिए, और शेयर कर सकते हैं बाकी मेंस वालों के साथ। अब तो मेंस आ रहा है तो अब पेपर लगाएं आप सभी घर पे। जल्दी मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, revision वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।